ज्यादा सोचने से कैसे बचें या फिर कहें How to Stop Overthinking एक समय की बात है, एक गाव में राज नाम का एक युबा रहता था राज एक बुद्धिमान और महनती व्यक्ती था, लेकिन उसका एक बड़ा समस्या थी वह अत्यधिक सोचता था, हर छोटी सी बात पर वह घंटों तक विचार करता रहता था जिससे उसका मन और जीवन दोनों ही परेशान रहते थे उसके दोस्तों और परिवार ने उसे कई बार समझाने की कोशिश की कि वह इतना नहीं सोचे लेकिन राज की आदतें बदलने का नाम ही नहीं लेती थी एक दिन राज ने सुनने में आया कि गांव के पास के पहाडों में एक बुद्धी जीवी संत रहते हैं जो लोगों को मानसिक शान्ति प्रदान करने के लिए प्रसिद्ध है राज ने निश्चय किया कि वह संत से मिलने जाएगा और अपनी समस्या का समाधान पूछेगा वह जल्दी ही पहाडों की ओर चल पड़ा और कुछ दिनों की कठिन यात्रा के बाद संत के आश्रम पहुचा संत ने बड़े ही प्रेम और स्नेह से राज का स्वागत किया राज ने अपनी समस्या संत को बताई और पूछा महात्मा जी मैं हमेशा बहुत सोचता रहता हूँ जिससे मेरी मानसिक शान्ति खो जाती है कृपया मुझे इस समस्या से बाहर निकलने का उपाय बताए संत ने मुस्कुराते हुए कहा बेटा, तुम्हारी समस्या का समाधान भीतर ही है लेकिन उसके लिए तुम्हें पहले कुछ समय यहां रहकर ध्यान करना होगा और कुछ बातें सीखनी होगी राज ने संत के आदेश का पालन किया और आश्रम में रहने लगा संत ने उसे ध्यान के विभिन्न तरीकों और बुद्ध के उपदेशों के बारे में सिखाया राज ने सीखा कि किस प्रकार विचारों को नियंतरित किया जा सकता है और वर्तमान क्षण में जीने का महत्व क्या होता है। उसने धीरे-धीरे अपनी सोचने की आदत पर काबू पाना शुरू किया। एक दिन संत ने राज को पास बुलाया और एक कटोरा दिया, जिसमें कुछ पानी भरा हुआ था। संत ने कहा, इस कटोरे को लेकर नदी तक जाओ और बिना कोई पानी गिराए लोटाओ। राज ने संत के आदेश का पालन किया और धीरे-धीरे कदम बढ़ाते हुए नदी तक गया। उसने ध्यान पुर्वक चलकर एक भी बून पानी गिरने नहीं थी। जब वह वापस लोटा, तो संत ने पूछा, बेटा, तुमने ये काम कैसे किया। राज ने उत्तर दिया। मैंने केबल कटोरे पर ध्यान केंद्रित किया और हर कदम सोच समझ कर बढ़ाया। संत ने मुस्कुराते हुए कहा, बस यही तुम्हारी समस्या का समाधान है। जब भी तुम्हारे मन में अनेक विचार आएं, तो अपने मन को एक जगह केंद्रित करो और वर्तमान क्षण में जीने की कोशिश करो। विचारों को भटकने मत दो, उन्हें एक दिशा में लेकर चलो। राज ने संत की यह बात अपने जीवन में उतार ली। उसने जब भी अपने मन को भटकते हुए पाया, तो ध्यान और साधना का सहारा लिया। धीरे-धीरे उसकी सोचने की आदत कम होती गई, और उसने मानसिक शांती प्राप्ट की। उसने सीखा कि अत्यधिक सोचने से बचने का सबसे अच्छा तरीका है वर्तमान में जीना और अपने मन को एकाग्र करना। इस प्रकार राज ने अपनी जीवन की सबसे बड़ी समस्या का समाधान पाया और संत के उपदेशों के अनुसार जीवन जीते हुए खुशहाल और संतुष्ट हो गया उसकी कहानी हमें यह सिखाती है कि जीवन में मानसिक शांती प्राप्त करने के लिए वर्तमानक्षण में जीना और विचारों को नियंत्रित करना कितना महत्वपूर्ण है यह कहानी लाई गई है आपके पसंदीदा यूट्यूब चैनल लाइफ कमपस द्वारा जहां हम आपको रोजाना प्रेरणा दायक कहानिया और जीवन की महत्वपूर्ण सीख प्रदान करते हैं यदि आपको यह कहानी पसंद आई हो और आप ऐसी ही और प्रेरणा दायक कहानिया सुनना चाहते हैं तो कृपया हमारे चैनल को लाइक करें और सब्सक्राइब करें आपका समर्थन हमें और भी प्रेरणादायक सामगरी बनाने के लिए प्रेवित करता है धन्यवाद